नमस्कार तो दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। तो दोस्तों आज लेके आए हुए आपके लिए एक ऐसा स्टॉक जो कि आने वाले दो से तीन हफ्तों में हमें अच्छा खासा प्रॉफिट बनाकर दे सकता है। तो स्टॉक का नाम है HINDUSTAN UNILEVER। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस स्टॉक की पूरी price action based technical analysis करके बताऊंगा। अगर ये वीडियो आप एंड तक देखोगे तो मैं आपको गारंटी के साथ यहाँ पर बता सकता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीख कर जा सकते हैं रिलेटेड टू प्राइस एक्शन। तो इसकी Technical Analysis के लिए शुरुआत करते हैं। तो आपको यहाँ पर बता दूं कि स्टॉक का नाम है HINDUSTAN UNILEVER। अभी ये स्टॉक मैंने पिक क्यों किया, तो अगर हम वीकली चार्ट पे चलेंगे तो STOCK MARKET में एक मिथ है कि हमें ट्रेंड के हिसाब से ट्रेड करना चाहिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि HINDUSTAN UNILEVER जो स्टॉक है वो अच्छे खासे अप ट्रेंड में मूव कर रहा है। इस वजह से हमें यहाँ पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी मुझे यहाँ पर मिली कैसे, ये सारी बातें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वीकली चार्ट पर यहाँ पर एक राइजिंग चैनल बन रहा है जो कि मैंने ट्रेंड लाइन से मार्क कर दिया है। तो प्राइस अभी कहाँ पर है आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर प्राइस ट्रेड कर रही है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये प्राइस जो है अपने सपोर्ट पे है राइजिंग चैनल के। तो प्राइस सपोर्ट पे है मतलब यहाँ पर अच्छे खासे बाइंग के मौके ढूंढ रहे हैं, हमें यहाँ पर बाइंग के मौके ढूंढने हैं। तो सपोर्ट पर प्राइस है, पर हमें यहाँ पर कंफर्मेशन क्या मिलेगा कि यहाँ पर से हमें बाय कर लेना चाहिए। तो हम यहाँ पर एक वॉल्यूम इंडिकेटर यूज कर सकते हैं। ये इंडिकेटर लैगिंग नहीं है, ये लीडिंग इंडिकेटर है। ये लैगिंग इंडिकेटर्स में यूज नहीं करता। तो हमें यहाँ पर इस इंडिकेटर का यूज कैसे करना है ये पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछली बार भी जब ये प्राइस सपोर्ट पे आई थी तो इसने यहाँ पर बुलिश डोजी या फिर हम ये इसको बुलिश पिन बार कह सकते हैं, ये बनाया था। तो आप भी यहाँ पर देख सकते हैं दो दो बुलिश पिन बार यहाँ पर बन चुके हैं। तो अगर इस बुलिश पिन बार पे हम अपना वॉल्यूम, अगर इस बुलिश पिन बार पे हम यहाँ पर वॉल्यूम ढूंढेंगे तो आपको यहाँ पर वॉल्यूम कितना ट्रेड हुआ है इस वीक में 7.97 मिलियन शेयर्स जो ट्रेड्स है वो लिए गए हुए हैं, इतने शेयर्स की बाइंग या फिर सेलिंग यहाँ पर हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो वॉल्यूम है वो हमें यहाँ पर आइडियल वॉल्यूम दिख रहा है इस सपोर्ट लाइन पर बाइंग के लिए। तो उसी तरह से अगर हम इस वाले डोजी कैंडल पे अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि 14.56 मिलियन वॉल्यूम यहाँ पर दिख रहा है, जो कि इस वाले वॉल्यूम से डबल है। इसका मतलब अच्छे खासे शेयर्स का यहाँ पर ट्रेड लिया गया है, बाइंग सेलिंग हुई है। इसका मतलब यहाँ पर ये वाला जो इंडिकेटर है वो अच्छा खासा बाइंग सिग्नल हमें यहाँ पर दे रहा है। इसका मतलब वॉल्यूम भी यहाँ पर से हमें पता चला कि अच्छा खासा वॉल्यूम भी ट्रेड हुआ है। और साथ में ही साथ में अगर हम इसमें से फोर आवर के टाइम फ्रेम में जंप करें, मतलब थोड़ा सा लोअर वाले टाइम फ्रेम में जंप करें, तो आपको यहाँ पर एक डबल बॉटम पैटर्न या फिर डब्ल्यू पैटर्न देखने को मिलेगा। अभी डबल बॉटम पैटर्न या फिर डब्ल्यू पैटर्न अगर आपको पता नहीं होगा कि क्या होता है तो एक रिवर्सल पैटर्न है। आपको मैं यहाँ पर ड्रॉ करके भी दिखा सकता हूँ। ये क्या होता है, एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में कंसोलिडेशन होता है। मतलब अगर कोई स्टॉक समझ लो डाउन ट्रेंड में मूव कर रहा है इस तरह से, तो ये यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न या फिर डबल बॉटम पैटर्न इस तरह से बना देगा, मतलब ये इस कुछ इस तरह से। फिर ये जो अपनी नेक लाइन है या फिर रेजिस्टेंस है, इसका ब्रेकआउट दे देगा, यहाँ पर एक रीटेस्ट होगा और रीटेस्ट के बाद में स्टॉक जो है वो अप ट्रेंड में मूव करना चालू कर देगा। मतलब यहाँ क्या हो रहा है, डाउन ट्रेंड वाला स्टॉक अप ट्रेंड वाला बन रहा है। ये तो आपको यहाँ पर से कंफर्म हुआ। तो अभी ये ड्राइंग जो है मैं यहाँ पर रफ कर देता हूँ। आपको डब्ल्यू पैटर्न या फिर डबल बॉटम पैटर्न क्या होता है ये आपको यहाँ पर पता चल गया होगा। तो प्राइस जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सपोर्ट लाइन है, प्राइस डाउन ट्रेंड में मूव कर रही थी, यहाँ पर एक डबल बॉटम पैटर्न बना, इसका ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट के बाद में रीटेस्ट भी हो रहा है। मतलब ये एक अच्छा चांसेस है यहाँ पर हमें बाइंग करने के। हमें दो तीन कंफर्मेशन तो यहाँ पर से मिल गए कि स्टॉक जो है अच्छे खासे अप ट्रेंड में है, इसलिए हमें बाइंग के लिए जाना चाहिए। स्टॉक जो है अपने वीकली चार्ट में अपने सपोर्ट लाइन पर है राइजिंग चैनल के, इसलिए हमें बाइंग के लिए जाना चाहिए। और हमने जो वॉल्यूम इंडिकेटर यूज किया था, दो दो बुलिश पिन बार बन रहे हैं सपोर्ट पे और अच्छा खासा वॉल्यूम भी ट्रेड हुआ है, तो ये भी हमें इंडिकेशन दे रहा है कि हमें यहाँ पर से बाइंग के लिए चले जाना चाहिए। और अगर और एक कंफर्मेशन मैं आपको यहाँ पर बता दूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फोर आवर की चार्ट में अगर आप ये ट्रेंड लाइन देख रहे हैं, इसका भी ब्रेकआउट होकर यहाँ पर रिटेस्ट हो रहा है। मतलब डाउन ट्रेंड वाली ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो रहा है, मतलब स्टॉक जो है वो अप ट्रेंड के लिए मूव करने का देख रहा है। तो ये भी एक कंफर्मेशन हो सकता है। तो अभी एंटर कब करें, ये हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है कि हमें एंटर कब करना चाहिए। तो मैं यहाँ पर एंटर कब करूँगा ये आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ। तो अगर मैं ये वाली लेवल्स अगर रेक्टेंगुलर चैनल से मार्क कर दूँ तो आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस यहाँ पर देखने को मिलेगा।
फोर आवर की चार्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर रेजिस्टेंस और अभी फिलहाल यहाँ पर भी इसने रेजिस्टेंस फेस करके स्टॉक जो है वो नीचे की तरफ आया है और पिछली बार इस लेवल ने यहाँ पर सपोर्ट का काम किया है। मतलब हमें यहाँ पर बाइंग के लिए कब जाना चाहिए। और साथ में ही अगर आपको यहाँ पर दिखा दूँ कि इसने एक लोअर हाई बनाया था पिछले वाला, तो अगर मैं इसको एक ट्रेंड लाइन से इस तरह से मार्क कर दूं तो ये भी ट्रेंड लाइन एक क्रूशियल लेवल बन सकती है हमारे लिए। तो जल्दबाजी में हमें यहाँ पर बाइंग का नहीं देखना चाहिए। बहुत सारे ट्रेडर्स यही गलती कर देते हैं कि इसका ब्रेकआउट होने की होते ही यहाँ पर बाय कर लेते हैं। स्टॉक जो है वो ऊपर की तरफ थोड़ा सा मूवमेंट देता है, फिर से उसके यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करके ये नीचे आकर हमारा स्टॉप लॉस हिट कर सकता है। इस वजह से यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करनी है। तो हमें एक्चुअली में यहाँ पर बाइंग कब करनी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एक मेजर लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर आवर की चार्ट पे इसने यहाँ पर तीन बार, तीन चार बार सपोर्ट लिए है और तीन चार बार रेजिस्टेंस फेस किए हैं। इसका मतलब ये स्टॉक यहाँ पर कंसोलिडेशन कर सकता है इस सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में। तो हमें लेना कब है, जब ये रे, रेजिस्टेंस लाइन एंड ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा, एक अच्छा खासा पुल बैक का इंतजार करेंगे या फिर रिटेस्ट हम इसको कह सकते हैं, और यहाँ पर एक बुलिश कैंडल ढूंढकर हम यहाँ पर से बाय के लिए जा सकते हैं। कहाँ पर बाइंग करनी है, लगभग ट्वेंटी वन नाइन्टी टू मतलब two thousand one hundred and ninety two के आसपास हमें यहाँ पर बाइंग को देखना है। पर कब, जब ये इसका ब्रेकआउट कर देगा और पुल बैक होकर यहाँ पर एक अच्छी बुलिश कैंडल बन जाएगी, जैसे कि यहाँ पर बन रही है एक बुलिश पिन बार बन रही है, तो इस समय यहाँ पर हमें बाइंग करनी है। और हम हमारा स्टॉप लॉस एंड टारगेट्स क्या रखेंगे, तो अगर मैं यहाँ पर हमें अच्छा खासा मिल जाता है कैंडल स्टिक पैटर्न जो कि बाइंग का, तो मैं अपना जो स्टॉप लॉस है वो इसके सपोर्ट पे यहाँ पर रख दूंगा, सपोर्ट के जस्ट ऊपर, और मेरा जो टारगेट होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैं अपना टारगेट जो है रख दूंगा। अगर आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेनी है तो इसके बीच में आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं और टारगेट जो है वो पिछले वाला जो स्विंग हाई उसने दिया था वो हमारा टारगेट हो जाएगा। तो अच्छा खासा यहाँ पर हमारा ट्रेड बन जाएगा, स्विंग ट्रेड। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड भी 2.31 अच्छा आ रहा है। और अगर ये हमारा स्टॉप लॉस हिट कर देगा तो इसका मतलब स्टॉक जो है वो डाउन ट्रेंड में मूव करना चालू कर देगा, क्योंकि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसका थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस करेगा प्राइस और उसकी वजह से ये डाउन ट्रेंड में मूव करना चालू कर देगा। इस वजह से स्टॉप लॉस हिट होने पर भी हमें कोई गम नहीं होगा कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, हो गया, क्योंकि ये स्टॉक और भी नीचे गिरना चालू कर देगा। तो हम हमारा थोड़ा सा लॉस बुक करके बाहर निकल जाएंगे। और अगर यहाँ पर ज़्यादा चांसेस क्या है, अगर ये इसको ब्रेक कर देगा तो ये अच्छे खासे अप ट्रेंड में भी है स्टॉक, तो अच्छा खासा हमें यहाँ पर प्रॉफिट भी देकर चले जा सकता है। तो ये सब कुछ जो थी वो HINDUSTAN UNILEVER की मेरी Technical Analysis थी। ऐसे ही बहुत सारे Technical Analysis में मेरे इंस्टा पेज पे शेयर करता रहता हूँ। आप यहाँ पर नेम देख सकते हैं Shubh Kadam. तो आप ये आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं मेरी इंट्राडे वॉच लिस्ट भी यहाँ पर मैं शेयर करता हूँ, तो आप ये इसको फॉलो कर कर मेरे को डीएम कर सकते हैं अगर आपको कोई, कोई डाउट्स हो तो। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ यार दोस्तों इसको सिर्फ 75 लाइक्स कर दो। अगर ये एम आपको पूरा कर देंगे तो और अच्छे अच्छे वीडियो में आपको यहाँ पर लेके आऊँगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much.